Hello दोस्तों यार, आ चुका हूँ आज और एक नई वीडियो लेके। सो आज की वीडियो में भी हम वही पुराना टॉपिक अपना वही Gravity sensor से रिलेटेड टॉपिक करेंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूँ, जो भी ये हो रहा है हमारे साथ और आपके साथ, हम सभी के साथ, ये बहुत ही गलत चीज़ है। क्योंकि मैंने कुछ ऐसा देखा है, अगर आपने देखा है तो आप समझ चुके होंगे और नहीं देखा है तो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पे हमें सर्च करना है gravity sensor, gravity sensor error. उसके बाद हमें यहाँ पे लिखना है realme। जैसे ही हम इतना लिखते हैं यहाँ पे हमें realme community का पेज ओपन हो जाता है। ये आप लाइन से देख सकते हैं, सभी पेजेस जो हैं realme community के हैं। यहाँ पे लोग अपनी पोस्ट करते हैं। आपके फ़ोन में शायद ये ऐप हो जिसमें आप अपनी प्रॉब्लम वहाँ पे बता सकते हैं। लेकिन ये है क्या, यहाँ पे आप देख सकते हैं real gravity sensor is error, realme community का मतलब gravity sensor error realme seven pro after updating realme U I gravity sensor error, screen pixel not work. तो इस तरह के यहाँ पे आपको पोस्ट मिल जाएंगी। लेकिन इस पोस्ट का फ़ायदा क्या है, ये है कि हम यहाँ से देख सकते हैं कि realme ने किसको क्या गाइड किया है और क्या रिकमेंड किया है, क्या काम करने को कहा है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चलते हैं Gravity sensor और एरर वाले पे, और यहाँ पे लोगों ने अपनी पोस्ट करी है, उसको हम पोस्ट को देखेंगे और realme का फीडबैक देखेंगे, क्या फीडबैक दिया है। सो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे किसी ने अपनी पोस्ट करी है और यही सेम प्रॉब्लम है कि Gravity sensor error. और सिर्फ Gravity sensor नहीं है, proximity sensor, जायरोस्कोप, ऑलमोस्ट सभी सेंसर एरर आ रहे हैं, कोई भी सेंसर वर्क नहीं कर रहा है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, जिस जब से भी न्यू अपडेट इंस्टॉल किया गया उसके बाद से ही ये प्रॉब्लम आ रही है। सो उसके बाद realme हमें रिकमेंड क्या कर रहा है, realme हमें रिकमेंड कर रहा है कि हम वहाँ पे जाएं सर्विस सेंटर में, वहाँ पे हम अपना फ़ोन चेक करवा सकते हैं, दिखा सकते हैं। तो सर्विस सेंटर में आपका फ़ोन रिपेयर होगा, ना कि वहाँ पे आपकी सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम सॉल्व होगी। और यहाँ पे realme ने जो हमें पहले बोला था कि फ़ोन को फॉर्मेट करने को, फैक्ट्री डाटा रीसेट करने को, उसके बाद भी वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, जैसा कि proximity sensor एंड जायरोस्कोप। तो उसके बारे में जैसे कि realme ये गलत चीज़ कर रहा है कि मतलब कि हमें सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर का जो उनका प्रॉब्लम है उसको सॉल्व ना करके हमें इस तरह का फीडबैक देके, हमें इस तरह की चीज़ें रिकमेंड करके। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आप लोग, बहुत से लोगों ने पोस्ट करी, सिर्फ हम आप नहीं हैं, यहाँ पे हज़ारों लोगों ने पोस्ट की। यहाँ पे इनके पोस्ट पे देख सकते हैं छः सौ छब्बीस व्यूज़ आ चुके हैं, मतलब कि सभी को ये प्रॉब्लम आ रही है। तो मतलब कि ये चीज़ गलत है कि उनके सॉफ्टवेयर में जो इशू आ रहे हैं वो उसको सही करें, ना कि हमें इस तरह का फीडबैक दें, ना कि इस तरह से हमें चीज़ें रिकमेंड करें कि हम सर्विस सेंटर पे जाके अपना फ़ोन रिपेयर करवाएं। सो आज की वीडियो में इतना ही। आपने तो देख लिया कि यहाँ पे क्या हो रहा है, और पसंद हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।